ये बांध जो आप देख रहे हैं, बस यही बांध बना है चौंतीस लाख रुपए से साहब। इसकी लंबाई अगर हम कहें ना तो सौ फीट से नीचे है, सौ फीट भी लंबा नहीं है। और ये देखिए कितना
तो सर ये बांध जो बना है, इतना का जो बांध बांध बना, इतना का फंड आया क्या है? चौंतीस लाख रुपए का ये बांध बना है। किस चीज से बांध बनाया आपने? मिट्टी से या पैसा से ही बनवा दिया इसको, या कोई पक्कीकरण कराया है, छड़ सीमेंट से ढलवाया है आपने?
पॉइंट पर अभी नहीं है, सवेरे आइए ऑफिस पर, ठीक है।
मतलब सवेरे ऑफिस पर आए तो या ऑफिस पर क्या बात करेंगे?
पॉइंट पर अभी नहीं, सवेरे ऑफिस पर आइए, मतलब काम यहाँ हुआ है, यहाँ पर आके बात कीजिए, यहाँ पर बात करेंगे। आप अगर चाहिएगा कि ऑफिस पर आकर हम बात करें, आपके दरवाजे पर आकर बात करें, तो वहाँ नहीं बात करेंगे।
दरवाजे पर आकर बात।
नमस्कार, अभी हम jandaha प्रखंड के लक्ष्मीपुर बरबट्टा पंचायत में स्थित है। इस पंचायत से एक नदी गुजरती है जिसका नाम है वाया नदी। ये नदी में बाढ़ जब भी पानी आता है लोगों के लिए अभिश्राप बन जाता है, लोगों के लिए काल बनकर आता है। जितना बार इस नदी में पानी आया है ऐसा कोई भी साल नहीं होगा कि इस नदी का बांध नहीं टूटा होगा। इस नदी के बांध टूटने से लगभग सैकड़ों गांव तबाह हो जाते हैं। उसके बाद फिर क्या होता है, यहाँ के जो भी मुखिया है उसको आपदा को अवसर में बदल देते हैं और फिर लाखों का फंड आता है जिसका गबन कर जाते हैं और बांध के नाम पर सिर्फ लोगों को दिखावा करते हैं। थोड़ा सा बांध बनता है और न जाने कितनों लाख का गबन कर लेते हैं। हर साल बांध आता है, हर साल बांध टूटता है, हर साल बांध बनवाता है लोग, लेकिन घंटा कोई फर्क नहीं पड़ता यहाँ के मुखिया को, यहाँ के अधिकारी को, यहाँ के नेताओं को। न जाने कितने लाख का फंड आता है इस नदी के बांध बनवाने के लिए। देख सकते हैं आप नीचे जो अभी देख सकते हैं, इसमें बोरा में मिट्टी भर के जब बांध आया था, बांध टूटा था, उस समय इसका बांध बनाया गया था ताकि गांव जो है तबाह होने से बचे। उसके बाद जब नदी में पानी कमा, उसके बाद मिट्टी से फिर नदी का बांध जो है सरकार के तरफ से फंड आया कि नदी का बांध काफ़ी अच्छा से बनाया जा सके, जिससे कि हर साल की तरह जो लोग का समस्या होता है वो समस्या ना हो और सैकड़ों गांव इसमें न तबाह हो। लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता यहाँ के नेताओं को, यहाँ के जो मुखिया है उसको घंटा कोई फर्क नहीं पड़ता है। साला जनता मरे तो मरे, डूबे तो डूबे, कोई दिक्कत नहीं। उनका अपना घर बनना चाहिए, उनका अपना घर भरना चाहिए। बाइक से, स्प्लेंडर से लेके फॉर्चूनर पे, स्कॉर्पियो पे सफर होना चाहिए, उनका लाइफ चलना चाहिए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। आप देख सकते हैं कि हर साल बांध बनता है, हर साल बनवाया जाता है यहाँ से, हर साल यहाँ पर पैसा आता है और पैसा मोटा मोटा पैसा आता है, लगभग तीस लाख चालीस लाख ऐसे करके फंड आता है हर साल, और हर साल टूटता है। इस साल भी फंड आया है, इस साल का जो फंड है लगभग चौंतीस लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ का फंड है। आप जो बांध देख रहे हैं ये चौंतीस लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपया से बना है साहब। और यहाँ के तत्काल में जो ही मुखिया है संजीत पासवान मुखिया है। ये पंचायत के सात नंबर वार्ड में नदी आता है और यहाँ पर न जाने कितने सालों से फंड आ रहा है और फंड के नाम पर सिर्फ लूट हो रहा है। अभी देखते हैं ऑन कैमरा हम मुखिया को कॉल लगाते हैं और बात करने का प्रयास करते हैं कि आपका जो फंड आया है नदी में बांध बनवाने के लिए, कितना का फंड आया, आपने कितना खर्चा किया और कितना पैसा उठाया। लगभग चौंतीस, यहाँ पर लिखा हुआ है बजाबते जो इसका बिल पास हुआ है चौंतीस लाख, चौंतीस लाख, जी हाँ सही सुन रहे हैं, चौंतीस लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये से बांध बनाया गया है। आप देख सकते हैं जिस बांध पे मैं अभी चल रहा हूँ यही बांध है। लगभग बांध की जो लंबाई होगी सौ फीट भी नहीं होगी शायद हमको लगता है, और चौंतीस लाख रुपए से बनाया गया है।
हाईएस्ट इसमें लागत लगा होगा तो पाँच लाख रुपए में बांध बन गया होगा, पाँच लाख भी काफ़ी हो सकता है, लेकिन चौंतीस लाख रुपए से, जी साहब चौंतीस लाख रुपए से बांध बनाया गया है। और जो योजना है वित्तीय वर्ष 2022-23 का योजना है। अभी हम आपके कैमरा के सामने मुखिया को कॉल लगाते हैं और बात करने का प्रयास करते हैं, क्या मुखिया क्या बात करते हैं, नहीं करते उनसे पूछते हैं। देखिए तो अभी हमने यहाँ के वर्तमान मुखिया संजीत पासवान से बात किया और उन्होंने क्या कुछ कहा, आप सुनिए उनका कॉल रिकॉर्डिंग,
हेलो।
जी संजीत जी बोल रहे हैं आप,
हाँ जी।
लक्ष्मीपुर बरबट्टा पंचायत के मुखिया।
हाँ जी।
जी आपके पंचायत में सात नंबर वार्ड जो जलालपुर गांव में पड़ता है, एक नदी है बाया नदी, वहां पर बांध बना था।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो सर ये बांध बना था तो ये कितने की लागत से बांध बना था?
कहाँ पे?
ध्यान से सुनिएगा।
यही नदी पे जो बाया गोपा घाट नदी है, जलालपुर गांव में स्थित है, सात नंबर वार्ड में पड़ता है आपके।
हम्म,
थोड़ा कहेंगे कि कैमरामैन को दिखाएंगे बांध,
तो सर ये बताया जा रहा है यहाँ पर लिखा हुआ है आपके जो बोर्ड है उस पर चौंतीस लाख ग्यारह हजार आठ सौ रुपए का बिल है।
हम्म।
जाओ,
तो सर ये बांध जो बना है, इतना का जो बांध बांध बना, इतना का फंड आया क्या है? चौंतीस लाख रुपए का ये बांध बना है। किस चीज से बांध बनाया आपने? मिट्टी से या पैसा से ही बनवा दिया इसको, या कोई पक्कीकरण कराया है, छड़ सीमेंट ढलवाया है आपने?
आइए ना ऑफिस पर आके बतियाइएगा, मोबाइल पर कैसे बतियाते हैं?
ऑफिस पर जाके बतियाने के लिए बोल रहे हैं,
ऑफिस पे आके बतिया है, मोबाइल पे नहीं बतिया सकते हैं।
हम्म। नहीं।
तो अगर यहीं आ जाते आप तो बेहतर रहता ना कि पॉइंट पर ही बात कर लेते हम लोग।
हम्म।
आइएगा
पॉइंट पर अभी नहीं है, सवेरे आइए ऑफिस पर, ठीक है।
मतलब सवेरे ऑफिस पर आए तो या ऑफिस पर क्या बात करेंगे, काम यहाँ हुआ।
पॉइंट पर अभी नहीं, सवेरे ऑफिस पर आइए। मतलब काम यहाँ हुआ है, सुनिए, अगर काम यहाँ हुआ है लेकिन हम बात करने जाएंगे उनके ऑफिस पर जाएंगे, यहाँ पर ग्राउंड जीरो पर आके वो बात नहीं करेंगे, बात करेंगे ऑफिस पर। ऑफिस पर क्या हम आपसे बात करेंगे, क्या दिखाएंगे हम जनता को? आपके ऑफिस पर हम चाय पीने जाएंगे, चाय पीने का मेरे पास टाइम नहीं है, काम नहीं है मेरा चाय पीना आपका और आपका बिस्कुट खाना। यहाँ पर आके बात कीजिए, यहाँ पर बात करेंगे। आप अगर चाहिएगा कि ऑफिस पर आकर हम बात करें, आपके दरवाजे पर आकर बात करें, तो वहाँ नहीं बात करेंगे। दरवाजे पर आकर बात करेंगे, आपने जो जिम बनवाया है, ओपन जिम दरवाजे पर अपने बनवाया है, उसके लिए बात दरवाजे पर करेंगे। लेकिन ये जो आपने काम यहाँ कराया है इसके लिए मैं यहाँ बात करूँगा, आपके दरवाजे पर नहीं आऊँगा। आपको यहाँ आना होगा, यहाँ आके बात करूँगा। मैं किसी भी हाल में आपके दरवाजे पर नहीं जा-, नहीं जाऊँगा। आपको जो करना है कीजिए। अगर आप गलत कीजिएगा तो मैं आपकी सारी पोल खोलूंगा। ये चौंतीस लाख का नहीं है साहब, ये चौंतीस लाख रुपए का नहीं है, ये चौंतीस लाख से बांध नहीं बन सकता है। कैमरामैन कहेंगे दिखाएंगे। वित्तीय वर्ष 2022-23 का सारा प्रोग्राम है और ये चौंतीस लाख ग्यारह हजार आठ सौ रुपये से बना है बांध। और एक बांध दिखा देना चाहेंगे, कैमरामैन को कहेंगे दिखा दे, जो बांध आप देख रहे हैं ना सर, ये बांध जो आप देख रहे हैं, बस यही बांध बना है चौंतीस लाख रुपए से साहब। इसकी लंबाई अगर हम कहें ना तो सौ फीट से नीचे है, सौ फीट भी लंबा नहीं है। और ये देखिए कितना ऊंचाई बांध है, इधर से दिखाएंगे, देखिए इसकी पाँच फीट ऊंचाई होगी और थोड़ा इस खेत में भी मिट्टी भराया है, ऐसा बात नहीं है, इस खेत में भी थोड़ा मिट्टी भरा है, खेत भी बह गया था तो इससे मिट्टीकरण हुआ है, लेकिन इतना का भी नहीं हुआ कि चौंतीस लाख रुपए से साहब। अगर इसमें सोलह लाख रुपए और जोड़ दिया जाए तो आधा करोड़ हो जाएगा साहब। क्या आधा करोड़ का कोई कीमत नहीं होता है? आधा करोड़ से बांध बना है साहब, आधा करोड़ में थोड़ा ही कम है सोलह लाख, सोलह लाख जोड़ दीजिए तो आधा करोड़ हो जाएगा साहब। आधा करोड़ से बांध बना है, तो थोड़ा नीचे दिखाइए, आधा करोड़ से बांध बना है, बताइए ना, ये बांध बना है कि क्या है, मजाक है? आप जैसे नेताओं के, आप जैसे मुखिया की वजह से हर साल बहता है, हर साल फिर बाढ़ आएगा, फिर बह जाएगा, फिर आएगा चालीस लाख का फंड, फिर बंद आएगा। क्यों नहीं इस तरफ नेता का और विधायक का और जो भी अधिकारी है, जिला अधिकारी, प्रखंड स्तर के अधिकारी जो भी है, क्यों नहीं इस पर कार्रवाई करते हैं? सभी लोग तो मिले जुले हैं, सभी लोग घूस लेते हैं, तब तो ऐसा काम हो रहा है साहब। ऐसे ऐसे भ्रष्ट मुखिया और भ्रष्ट अधिकारी के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में बताइए। बाकी इस वीडियो को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा, ताकि शेयर कीजिएगा तो हमें भी हिम्मत मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा, तभी हम इस तरह के मुद्दे को उठा सकेंगे और जनता की आवाज़ को उठाएंगे। बाकी अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। जय हिंद, जय bihar.